हेलो दोस्तों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 गणित विषय के अध्याय 3 दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म के तहत Prashnavali 3.3 के प्रश्न संख्या 2 को सॉल्व करना सीखेंगे। इससे पिछले वाली क्लास में हमने आपके Prashnavali 3.3 के क्वेश्चन नंबर 1 को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया था, जिसमें हमने प्रतिस्थापन और vilopan vidhi की मदद से रेखिक समीकरण युग्म को सॉल्व करना सीखा था। तो उसी कड़ी में आज हम आपके Prashnavali के प्रश्न संख्या 2 को सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें, दूसरा प्रश्न दिया गया है, निम्न समस्याओं में रेखिक समीकरणों के युग्म बनाइए। पहले आपको समीकरण जो समस्या दी गई है उन समस्याओं को देखते हुए पहले रेखिक समीकरण युग्म बनाने हैं और उनके हल, उनके हल का यदि अस्तित्व हो तो फिर vilopan vidhi से उन्हें क्या करना है, ज्ञात करना है। सबसे पहले क्या करना है, रेखिक समीकरणों के युग्म बनाने हैं और यदि उनके हल का अस्तित्व हो तो फिर vilopan vidhi से ज्ञात करने हैं। देखो पहला प्रश्न, यदि हम अंश में एक जोड़ दे और हर में से एक को घटा दे तो भिन्न किसमें बदल जाती है, एक में। और यदि मैं हर में एक जोड़ दूं तो ये कितना हो जाती है, एक बट्टा दो हो जाती है। वह भिन्न क्या है? देखो यदि मैं अंश के अंदर एक जोड़ दूं और हर के अंदर एक जोड़ दूं, अंश के अंदर एक जोड़ दूं और हर के अंदर एक घटा दूं तो भिन्न क्या हो जाती है, एक हो जाती है। लेकिन यदि हर में मैं केवल एक जोड़ दूं, यदि मैं हर में केवल एक जोड़ दूं तो भिन्न क्या हो जाती है, एक बटा दो। तो फिर वो भिन्न क्या है वो हमें ज्ञात करनी है। देखो सॉल्यूशन, माना यहाँ पर अंश कितना है, x है, हम मान लेते हैं, माना अंश बराबर x और y बराबर, अंश बराबर x और हर बराबर कितना माना, y है। ठीक है, इसीलिए परिमेय संख्या कह सकते हैं कि भिन्न संख्या, इसलिए परिमेय संख्या, परिमेय संख्या अथवा हम कह सकते हैं भिन्न संख्या। इसलिए परिमेय संख्या क्या बनेगी, अंश और हर से मिलकर बनेगी। तो अंश है आपका x और हर कितना है y, तो परिमेय संख्या क्या हो जाएगी, x बट्टा y हो जाएगी, है ना। अब देखो पहली शर्त क्या है, तुम लिखेंगे पहली शर्त के अनुसार, पहली शर्त के अनुसार, पहली शर्त के अनुसार। तो पहली शर्त क्या है, देखो अंश में भी एक जोड़ना है और हर में क्या करना है, एक घटाना है। तो अंश में हमने एक जोड़ दिया x प्लस वन, हर में से एक घटा दिया यानी y माइनस वन, तो भिन्न कितनी हो जाती है, एक, एक मतलब एक बटा एक, कितनी हो जाती है, एक हो जाती है। ठीक है, अब देखो y माइनस वन का इधर एक से गुणा होगा तो यहाँ पर आपकी क्या हो जाएगा? X प्लस वन बराबर y माइनस वन। कितना हो जाएगा? X प्लस वन बराबर y माइनस वन। तो x माइनस वाई बराबर, ये देखो प्लस का एक है, उधर जाएगा तो माइनस का एक, कितना हो जाएगा? माइनस का दो, माइनस एक और माइनस एक, माइनस का दो। इसको दे दिया हमने समीकरण नंबर एक। कितना दे दिया? समीकरण नंबर एक दे दिया। ठीक, आगे देखो, आगे दूसरी शर्त के अनुसार, अब कौन सी शर्त? दूसरी शर्त, दूसरी शर्त के अनुसार, दूसरी शर्त के अनुसार अब की बार क्या बोल रहा है कि केवल हर में एक जोड़ना है, अंश में कुछ नहीं करना। तो देखो अंश ऐसा का ऐसा, अंश x है, हर में कितना जोड़ना है? एक, तो भिन्न कितनी हो जाती है? एक बटा दो। कितनी हो जाती है? एक बटा दो। अब देखो दो का गुणा x से होगा तो ये कितना हो जाएगा? टू एक्स और ये y plus one, y plus one. अब देखो y का पक्षांतरण कर दो तो टू एक्स माइनस वाई बराबर वन। इसको दे दिया हमने समीकरण नंबर दो। कितना दे दिया? समीकरण नंबर दो। अब समीकरण नंबर एक ये हो गया, समीकरण नंबर दो ये हो गया। हमें कौन सी विधि से सॉल्व करना है? vilopan vidhi से। तो किसी एक चर के गुणांक को हमें समान करना पड़ेगा और फिर हमें जोड़ अथवा बाकी करनी पड़ेगी ताकि एक चर पद क्या हो जाएगा? विलुप्त हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो इधर टू एक्स है, इधर कितना है? केवल और केवल एक्स है। तो हम समीकरण एक को किससे गुणा कर दे? दो से गुणा कर दे और फिर दो में से क्या कर दे? घटा दे। तो हम लिखेंगे कि समीकरण एक को दो से गुणा करके, समीकरण एक को दो से गुणा करके समीकरण दो में से घटाने पर, समीकरण दो में से घटाने पर, है ना। पहले हमें समीकरण एक को किससे गुणा करना है? दो से गुणा करना है। अब देखो समीकरण एक को किससे गुणा करना है? दो से गुणा करना है और फिर किसमें से घटाना है? समीकरण दो में से घटा देना है। तो समीकरण दो देखो हम ऊपर लिख लेंगे, टू एक्स माइनस वाई बराबर एक। इसमें से किसको घटाना है? समीकरण एक को, लेकिन दो से गुणा करके। तो देखो दो से गुणा करेंगे समीकरण एक को तो two x minus two y बराबर माइनस का फोर, है ना। अब निशान बदल दो, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस। अब देखो ये प्लस का दो एक्स, ये माइनस का दो एक्स, ये हो गया पूरा कैंसिल। दो वाई में से एक वाई गया तो कितना आ गया वाई, चार और एक कितना हो गया पांच, कितना हो गया पांच, यानी वाई का मान कितना आ गया? वाई का मान आ गया पांच। अब ये वाई का मान हम क्या रख देंगे समीकरण एक में, कहां पर रखेंगे? समीकरण एक में। तो आगे लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर देखो x की जगह कितना रखना है, x की जगह तो हमें ज्ञात करनी है वैल्यू, y की जगह कितना रखना है पांच। तो यहाँ पर देखो x माइनस पांच बराबर माइनस का दो, तो x बराबर माइनस दो प्लस का पांच, तो x बराबर कितना आ गया, x बराबर आ गया तीन। कितना आ गया, x बराबर आ गया तीन। तो हम लिख देंगे अतः, अतः परिमेय संख्या, अतः परिमेय संख्या बराबर x बराबर y बराबर कितना होगा, तीन बटा पांच है, है ना। बिल्कुल सरल तरीका था, हमने केवल पहले रैखिक समीकरण युग्म बनाए प्रश्न के अनुसार और फिर हमने vilopan vidhi की मदद से सॉल्व कर दिया। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्या बोल रहा है कि पांच वर्ष पूर्व, कितने वर्ष पूर्व, पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुना थी। कितने वर्ष पहले, पांच वर्ष पहले। दस वर्ष के बाद नूरी की आयु सोनी की आयु की दो गुना हो जाएगी। दस वर्ष के बाद नूरी की जो आयु है वो सोनू की आयु की कितनी हो जाएगी, दो गुना। तो फिर नूरी और सोनू की, नूरी और सोनू की आयु कितनी है, वर्तमान आयु आपको ज्ञात करनी है, है ना। तो देखें सॉल्यूशन, माना, माना इसकी नूरी की वर्तमान आयु एक्स वर्ष, माना नूरी की वर्तमान आयु बराबर एक्स वर्ष, ठीक है, तथा, तथा सोनू की वर्तमान आयु, सोनू की वर्तमान आयु बराबर कितनी मानी हमने, वाई वर्ष। कितनी मान दी, वाई वर्ष। अब देखो कितने वर्ष पहले, पांच वर्ष पहले, पांच वर्ष पूर्व, है ना, पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु और सोनू की आयु। तो पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु कितनी थी, उसमें से पांच कम हो जाएगी, वर्तमान में एक्स है उसमें से पांच कम हो जाएगी, यानी एक्स माइनस पांच वर्ष, है ना। तो और सोनू की आयु, सोनू की आयु वर्तमान में कितनी है, एक्स है, इससे पांच वर्ष पूर्व यानी पीछे चलना है, तो y माइनस पांच वर्ष, है ना। अब देखो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार देखो क्या बोल रहा है कि पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की कितनी थी, तीन गुना। तो नूरी की आयु कितनी है, एक्स माइनस पांच वर्ष, और सोनू की आयु कितनी है, वाई माइनस पांच, इसका तीन गुना, तो तीन से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो देखो समीकरण क्या बन जाएगा, एक्स माइनस पांच बराबर थ्री वाई माइनस पंद्रह। तो यहां से इक्वेशन बन गई एक्स माइनस थ्री वाई बराबर माइनस का दस। इसको दे दिया हमने समीकरण नंबर एक। कितना दे दिया, समीकरण नंबर एक दे दिया। अब देखो आगे दूसरी शर्त आगे लिख देंगे फिर से प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। अब क्या बोल रहा है, दस वर्ष पश्चात, है ना। तो या पहले हम वो स्थिति लिख लेते हैं कि दस वर्ष पश्चात की स्थिति क्या है। तो यहां पर लिख देंगे दस वर्ष पश्चात। पहले क्या लिख लेते हैं, दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात। देखो दस वर्ष के बाद सोनू की आयु और नूरी की आयु, तो दस वर्ष के बाद हम लिखेंगे नूरी की आयु। अभी देखो कितनी है, एक्स है, दस साल के बाद तो यानी उसमें दस जुड़ जाएंगे, तो एक्स प्लस दस वर्ष। सोनू की आयु कितनी हो जाएगी, सोनू की आयु हो जाएगी वाई प्लस दस, कितनी हो जाएगी, वाई प्लस दस वर्ष। ठीक, अब देखो अब प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या बोल रहा है कि दस वर्ष के बाद जो नूरी है उसकी आयु सोनू की आयु की कितनी होगी, दुगुनी होगी। तो नूरी की आयु कितनी है, एक्स प्लस दस, ये नूरी की आयु है। सोनू की आयु कितनी है, वाई प्लस दस, और इसका कितना होगी, दो गुना, तो दो से गुणा कर दिया। देखो आगे एक्स प्लस दस बराबर टू वाई प्लस बीस, तो आपका समीकरण क्या बन गया, एक्स माइनस टू वाई बराबर दस, एक्स माइनस टू वाई बराबर दस, इसको दे दिया हमने समीकरण नंबर दो। ठीक है, अब देखेंगे हम आगे, हमारे पास समीकरण एक और दो आ गए। अब देखो हम क्या करेंगे, इधर देखो x है, इधर भी x है, यहाँ पर थ्री वाई है, इधर कितना है टू वाई है। तो यहाँ पर देखो दोनों गुणांक समान ही है, इधर x का गुणांक एक है और इधर भी x का गुणांक एक है। तो समीकरण एक को, ठीक है, समीकरण एक में से हम दो को क्या कर देते हैं, घटा देते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक में से दो को घटाने पर, समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, तो यहाँ पर देखो एक क्या है, x माइनस थ्री वाई बराबर माइनस का दस, है ना। दूसरा कितना है, दूसरा मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ x माइनस टू वाई बराबर प्लस का दस। अब देखो माइनस करना है तो निशान बदल जाएंगे, प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस, तो x से x तो क्या हो गया, कट गया। थ्री वाई माइनस का और प्लस का टू वाई, तो माइनस का y, माइनस का y बराबर माइनस का बीस, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, यानी y का मान कितना आ गया, y का मान आ गया बीस। कितना आ गया, y का मान आ गया बीस। अब y का मान हम क्या रखेंगे, समीकरण नंबर एक में। तो आगे लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो देखो जहां y था वहां कितना रखना है, बीस रखना है। तो यहां पर देखो x माइनस तीन y की जगह बीस बराबर माइनस का दस, तो x माइनस साठ बराबर माइनस का दस, तो x बराबर माइनस दस प्लस का साठ, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ जाएगी पचास, x बराबर पचास, है ना। अब लिख देंगे हम कि अतः नूरी की वर्तमान आयु पचास वर्ष है और आपके सोनू की वर्तमान आयु कितनी है, बीस वर्ष है। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु पचास वर्ष तथा सोनू की वर्तमान आयु बीस वर्ष है। सोनू की वर्तमान आयु कितनी है, बीस वर्ष है। ठीक, ये हो गया आपका प्रश्न संख्या दो। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन दिया हुआ है, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना है, नौ है। इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का कितना है, दो गुना, तो वह संख्या ज्ञात करो। अब देखो संख्या कितनी है, दो अंकों की, तो दो अंकों की संख्या का रूप क्या होता है, दस गुणा दहाई अंक प्लस इकाई अंक, दस गुणा दहाई अंक प्लस इकाई अंक, इससे मिलकर बनती है आपकी दो अंकों की संख्या, यानी एक दो अंकों की संख्या का रूप ये होता है। इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए। अब देखो सबसे पहले माना इकाई का अंक x, माना इकाई अंक, माना इकाई अंक।
बराबर x तथा दहाई अंक, तथा दहाई अंक कितना माना हमने, y मान लिया, है ना। इसीलिए संख्या, अब दो अंकों की संख्या क्या बनेगी देखो, इसीलिए संख्या बराबर दस गुणा दहाई अंक यानी दस गुणा y प्लस इकाई का अंक यानी x, ये बन गई आपकी संख्या। अब प्रथम शर्त के अनुसार, प्रथम शर्त के अनुसार दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना है, नौ है, है ना। तो प्रथम शर्त के अनुसार x प्लस वाई बराबर कितना दिया हुआ है, नौ, इसको दे दिया समीकरण नंबर एक। फिर दूसरी शर्त के अनुसार आगे लिख देंगे, दूसरी शर्त के अनुसार, दूसरी शर्त के अनुसार क्या बोल रहा है, इस संख्या का नौ गुना, इस संख्या का नौ गुना, इस संख्या मतलब कौन सी, जो आपकी दो अंकों की संख्या बनी है उसका नौ गुना। तो देखो नौ गुणा दस वाई प्लस एक्स, संख्या का कितना हो गया, नौ गुना। ये किसके बराबर है, इस संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या, अंकों को हम पलट दे, x की जगह y और y की जगह x, तो संख्या क्या बन जाएगी, दस एक्स प्लस वाई। अंकों को पलट दिया हमने, x की जगह y लिख दिया, y की जगह x लिख दिया। इसका कितना गुना है, दो गुना, तो हमने किससे गुणा कर दिया, दो से गुणा कर दिया, है ना। अब देखो आगे, नौ का गुणा दस वाई से तो नब्बे वाई प्लस नौ एक्स बराबर दो का गुणा दस से बीस एक्स प्लस टू वाई, ये बन गया। अब देखो समीकरण क्या बनेगा, यहाँ पर नब्बे वाई है, इधर कितना है दो वाई, तो इधर इसको ला लेंगे, और ये देखो बीस एक्स है, इधर कितना है नौ एक्स, तो नौ एक्स को उधर भेजेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस में से नौ जाएगा तो ग्यारह एक्स, टू वाई में से कितना वाई घटाना है नब्बे वाई, तो कितना हो जाएगा अट्ठासी वाई, और बराबर में कितना आ जाएगा जीरो। यहाँ से हम किसको कॉमन ले ले, ग्यारह को कॉमन ले ले, तो ग्यारह को कॉमन ले लिया, एक्स माइनस आठ वाई बराबर जीरो, एक्स माइनस आठ वाई बराबर का जीरो, है ना। अब देखो तो ग्यारह को उधर भाग में भेजेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, यानी आपका समीकरण क्या बन जाएगा, आपका समीकरण बन जाएगा एक्स माइनस आठ वाई बराबर जीरो। ये हो गया समीकरण नंबर दो। कितना हो गया समीकरण नंबर दो। अब देखो समीकरण एक और समीकरण दो में x का गुणांक समान है, इधर भी एक है इधर भी एक है, तो हम लिखेंगे समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर है ना। देखो एक कितना था, x प्लस वाई बराबर नौ, इसमें से घटाना किसको है, समीकरण दो को। तो समीकरण दो क्या है आपका, x माइनस आठ वाई, एक्स माइनस आठ वाई बराबर जीरो। यहाँ पर निशान बदल देंगे, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, और प्लस है तो माइनस। देखो एक्स एक्स तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। आठ वाई और एक नौ वाई कितना हो गया, नौ वाई बराबर नौ। तो y बराबर कितना आ गया, y बराबर आ गया एक। कितना आ गया, एक। अब y का मान का रखना है समीकरण एक में, तो y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो देखो x प्लस वाई की जगह नौ बराबर नौ, तो x का मान कितना आ जाएगा, सॉरी क्या था, x प्लस वाई बराबर नौ, है ना। तो y का मान कितना है, इधर आया है, y का मान आया है एक, कितना आया है, y का मान आया है एक। तो x बराबर कितना हो गया, x बराबर हो गया आठ, कितना हो गया आठ, ठीक। इसीलिए संख्या क्या बनेगी, देखो हम लिखेंगे, इसीलिए दो अंकों की संख्या, इसलिए दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या क्या होगी, देखो क्या रूप था आपका दो अंकों की संख्या का, दस वाई प्लस एक्स कितना था, दस वाई प्लस एक्स बराबर, तो दस वाई की जगह एक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्लस एक्स की जगह कितना है, आठ है, दस प्लस आठ कितना हो गया, अठारह है। दो अंकों की संख्या कितनी है वो, वो दो अंकों की संख्या अठारह है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार, कौन सा, प्रश्न संख्या चार। देखो मीना दो हजार रुपए निकालने के लिए एक बैंक जाती है। उसने खंजासी यानी कैशियर जो पैसे देता है बैंक में, खंजासी से रुपए पचास और रुपए सौ के नोट देने के लिए कहा। मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। ज्ञात किए उसने, ज्ञात कीजिए कि उसने पचास रुपए और सौ रुपए के कितने नोट प्राप्त किए हैं। यानी वो बैंक से दो हजार रुपए निकालने गई है, लेकिन उसने कैशियर से कहा कि मुझे पचास रुपए और सौ रुपए के नोट ही चाहिए, और उसने कुल कितने नोट दिए, उसको पच्चीस नोट दिए। अब आपको बताना है कि उसमें पचास रुपए के कितने नोट हैं और सौ रुपए के कितने नोट हैं। ठीक, देखो सॉल्यूशन, माना पचास रुपए के नोटों की संख्या एक्स है, माना रुपए पचास के नोटों की संख्या, रुपए पचास के नोटों की संख्या है ना, पचास रुपए के नोटों की संख्या वो कितनी है, एक्स है, तथा सौ रुपए के नोटों की संख्या तथा रुपए सौ के नोटों की संख्या, रुपए सौ के नोटों की संख्या बराबर कितनी है? Y है। ठीक, आगे नोटों की कुल संख्या कितनी है? सौ है, सॉरी नोटों की कुल संख्या कितनी है? पच्चीस है, इसीलिए आगे लिखेंगे नोटों की कुल संख्या, नोटों की कुल संख्या कितनी है? पच्चीस है, इसलिए नोटों की कुल संख्या कितनी है? पच्चीस है, इसलिए x प्लस वाई बराबर पच्चीस। इसको दे दिया समीकरण नंबर एक। कितना दे दिया? समीकरण नंबर एक। देखो अब दूसरी शर्त क्या है कि पचास रुपए और सौ रुपए के नोटों की कुल राशि कितनी है? दो हजार है। आगे लिखेंगे कि कुल राशि, कुल राशि कितनी है? दो हजार रुपए है, दो हजार रुपए है। अतः देखो हमें नहीं पता पचास के कितने नोट है, पचास गुणा एक्स प्लस सौ गुणा वाई बराबर में कुल कीमत कितनी है? दो हजार। इसको दे दिया समीकरण नंबर दो। कितना दे दिया? समीकरण नंबर दो। ठीक है, अब देखो यहां से पचास कॉमन आ जाएगा, तो यहां से पचास कॉमन ले लो एक बार, पचास कॉमन, तो x प्लस टू वाई है ना, x प्लस टू वाई बराबर दो हजार। तो ये पचास से दो हजार कट जाएगा कितनी बार? चालीस बार। तो x प्लस टू वाई बराबर कितना आ गया? चालीस। इसको दे दो समीकरण नंबर दो आप, ठीक है, ऊपर वाले को हटा दो। ठीक है, ये हो गया आपका समीकरण नंबर दो। अब देखो समीकरण एक और समीकरण दो में x का गुणांक समान है, तो हम एक में से दो को घटा देते हैं, है ना। आगे लिखेंगे एक में से दो को घटा दो या दो में से एक को घटा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं समीकरण दो में से एक को घटाने पर, समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर, समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर, तो समीकरण दो कितना है देखो, x प्लस टू वाई बराबर चालीस, इसमें से कितना घटाना है? X प्लस वाई बराबर पच्चीस। अब देखो निशान बदल दो, माइनस माइनस और माइनस, देखो x से x कैंसिल हो गया, दो वाई में से एक वाई गया तो वाई, चालीस में से पच्चीस गया तो कितना आ गया? पंद्रह, है ना, कितना आ गया? पंद्रह। यानी y का मान आपके पास कितना आ गया? Y का मान आ गया पंद्रह। अब y का मान क्या रखेंगे समीकरण एक में, आगे लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर, देखो x की जगह x, y की जगह पंद्रह बराबर पच्चीस, तो x बराबर कितना आ जाएगा, x बराबर आ जाएगा पच्चीस माइनस पंद्रह, तो x का मान कितना आ गया दस, कितना आ गया दस। ठीक, अब लिख लेंगे पचास के नोटों की संख्या कितनी है, पचास के नोटों की संख्या दस है और आपके सौ के नोटों की संख्या कितनी है, पंद्रह है। लिखेंगे अतः पचास रुपए के नोटों की संख्या, पचास रुपए के नोटों की संख्या कितनी है, नोटों की संख्या दस तथा रुपए सौ के नोटों की संख्या, रुपए सौ के नोटों की संख्या कितनी है, वो आपकी पंद्रह है। कितनी है, पंद्रह। तो इस तरह ये था आपका प्रश्न संख्या चार। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पांच की तरफ। यहां पर दिया हुआ है किराए पर पुस्तक देने वाले किसी पुस्तकालय का प्रथम तीन दिनों का एक नियत किराया है। पहले तीन दिनों का एक फिक्स किराया है, उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। सरिता ने सात दिनों तक एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपए दिए, जबकि सूची ने एक पुस्तक पांच दिनों तक रखने के लिए इक्कीस रुपए अदा किए। नियत किराया कितना है और प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया कितना है वो आपको ज्ञात करके बताना है, है ना। तो देखो यहाँ पर माना माना प्रथम तीन दिनों का किराया, प्रथम तीन दिनों का किराया वो कितना है, एक्स रुपए, वो कितना है आपका एक्स है, ठीक है। तथा तथा प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया, प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया वो कितना है, वाई रुपए, ठीक है। प्रथम तीन दिनों का निश्चित किराया वो एक्स रुपए है और प्रत्येक अतिरिक्त दिन का जो किराया है वो है वाई रुपए। अब देखो सात दिनों तक पुस्तक रखने के लिए कितना किराया दिया है उसने, सत्ताईस रुपए, है ना। तो अब लिखेंगे प्रथम शर्त के अनुसार, प्रथम शर्त के अनुसार, तो देखो सात दिनों का किराया कितना दिया है, सत्ताईस। अब सात दिनों में वो तीन दिन भी तो शामिल हैं, तो तीन दिनों का किराया कितना है, एक्स रुपए। और जो चार दिन है, चार का किराया कितना होगा, चार दिनों का किराया होगा चार गुणा वाई बराबर में सत्ताईस, क्योंकि भाई पहले जो तीन दिन है उनका किराया कितना है, एक्स रुपए, पीछे बचे चार दिन, चार दिनों का किराया चार गुणा वाई, है ना। तो प्रथम शर्त के अनुसार एक्स प्लस फोर वाई बराबर सत्ताईस, इसको दे दिया समीकरण नंबर एक। कितना दे दिया, समीकरण नंबर एक। फिर आगे लिखेंगे दूसरी शर्त के अनुसार, दूसरी शर्त के अनुसार। अब देखो दूसरी शर्त क्या है आपकी, दूसरी शर्त है कि पांच दिनों के लिए कितने रुपए दे रही है, इक्कीस। अब देखो पांच दिनों के अंदर तीन दिन तो फिक्स है और दो दिन एक्स्ट्रा है, तो तीन दिनों का किराया कितना है, एक्स रुपए। दो दिनों का किराया कितना होगा, टू वाई बराबर में इक्कीस, तो एक्स प्लस टू वाई बराबर इक्कीस, इसको दे दिया समीकरण नंबर दो, है ना। अब यहाँ पर देखो समीकरण एक और दो में एक्स का गुणांक समान है, तो हम लिख देंगे समीकरण एक में से दो को घटाने पर, समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर, तो यहाँ पर एक क्या है देखो समीकरण नंबर एक है एक्स प्लस फोर वाई बराबर सत्ताईस और दूसरा है एक्स प्लस टू वाई बराबर में इक्कीस, ये दिया हुआ है, है ना। निशान हम बदल देंगे, तो यहाँ मैं इसको साइड में लिख लेता हूँ ताकि आपको समझाने में आसानी रहेगी। इधर मैं इसको साइड में ले लेता हूँ एक मिनट के लिए, इसको हमने ले लिया यहाँ पर साइड में, ठीक है। अब देखो अब हम क्या करेंगे, इनके निशान बदल देंगे, माइनस माइनस और माइनस, एक्स एक्स क्या कट गया, चार वाई में से दो वाई गया, कितना बचा दो वाई, और सत्ताईस में से इक्कीस गया तो छः, तो वाई का मान कितना आ गया, वाई का मान आ गया तीन। वाई का मान क्या रखेंगे समीकरण नंबर एक में, आगे लिखेंगे वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, तो देखो x plus four y, y की जगह तीन बराबर सत्ताईस, x बराबर सत्ताईस माइनस बारह, तो x बराबर कितना आ गया, x बराबर सत्ताईस में से बारह जाएगा, कितना आएगा पंद्रह, कितना आएगा पंद्रह। हमें क्या पता लगा कि जो नियत किराया था तीन दिनों का वो पंद्रह रुपए हैं और एक अतिरिक्त दिन का किराया कितना है तीन रुपए हैं। तो अपन लिख देंगे आगे कि अतः नियत किराया, नियत किराया कितना है पंद्रह रुपए तथा अतिरिक्त दिन का किराया, तथा अतिरिक्त दिन का किराया तो कितना है तीन रुपए है। ठीक, ये आपका हो गया हल। तो इस तरह हमने आपकी Prashnavali 3.3 के प्रश्न संख्या दो के जितने भी पांच भाग दिए गए थे उन सभी पांचों भागों के सॉल्यूशंस को बहुत अच्छे से जान लिया है। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों का हल आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी मेहनत और ये क्लास पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।